ओम शांति। आज आपका पचहत्तरवें दिन का वरदान और इस वरदान में परमपिता परमात्मा ज्योतिर्बिंदु प्रकाश हमें इस धरती पर आकर के स्वयं बताते हैं कि किस प्रकार से हमें और आत्माओं की सेवा करनी है। तो परमात्मा कहते हैं कि पहले तो अपनी स्थिति बनाओ, मुझे याद करके मेरे साथ अपना मन, अपना दिल जोड़ो। उसके बाद में जो तुम मुझे याद करोगे, तुमसे ही चारों तरफ शांति की तरंगें फैलेंगी और सारी विश्व की आत्माएँ आज शांति जो खोज रही हैं वह स्वयं ही बिना बुलाए तुम्हारे पास आ जाएंगी, ताकि तुम उन्हें परमपिता परमात्मा से जोड़ पाओ, सत्य से जोड़ पाओ। आज दुनिया में चारों तरफ मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे, गिरजाघर सब है, लेकिन अशांति भी नहीं, अशांति ज़्यादा बढ़ी हुई है। क्यों? क्योंकि कहीं क्या हमारा कनेक्शन परमात्मा से टूटा हुआ है? क्या हम उनको मानते हैं लेकिन क्या हम उनको जानते भी हैं कि नहीं? तो जानना और मानना दोनों में बहुत अंतर है। तो परमात्मा को पहले माने, उसके बाद में उनको जाने और उनसे हम अपनी बुद्धि को कनेक्ट करें। तो आइए देखें परमात्मा कहते क्या है आज। बाबा कहते हैं याद की सर्च लाइट द्वारा, याद की सर्च लाइट है ना, किसी को सर्च करना पड़ता है तो क्या करते हैं, लाइट ऑन करते हैं, ढूंढते हुए आते हैं अंधकार में। तो परमात्मा कहते हैं कि जैसे कि एक टावर होता है जो कि सर्च लाइट होता है, एक जहाज़ को दिशा दिखाता है कि यहाँ पर मत आना, यहाँ टापू है, है ना, यहाँ पर आओगे तो फिर क्या हो जाएगा, आपका जहाज़ फंस जाएगा। तो उसी तरीके से लाइट हाउस जैसे हम भी एक सर्च लाइट बन जाएं कि आत्मा को दूर से ही दिखाई दे कि अच्छा हाँ, यहाँ से वो प्रकाश आ रहा है, यहाँ से वो लाइट आ रही है, चलो देखें वहाँ शांति है, कैसे मिले शांति, जाएं वहाँ पर। ऑटोमेटिक ये सब कुछ होता है। तो याद की सर्च लाइट मीन्स याद मतलब परमात्मा की याद में बैठना मतलब MEDITATION, चाहे आप कुछ भी कहो उसको, द्वारा वायुमंडल बनाने वाले विजयी रतन भव। वायुमंडल बनाना है ना, जैसे वायुमंडल में अगर, अगर आप एक धूप को जला देते हो, अगरबत्ती को जलाते हो, तो वायुमंडल में सुगंध आ जाती है। तो वैसे परमात्मा की जब हम याद में बैठते हैं तो हमारे मन में कोई भी अपवित्र विचार, व्यर्थ विचारों की बदबू नहीं रहती। अगर रहती है इसका मतलब हमारा कनेक्शन नहीं है। तो परमात्मा कहते हैं जब तुम मुझसे कनेक्ट होते हो तो तुम्हारे मन के अंदर खुशबू आती है, मन मंदिर बन जाता है, मन के अंदर सुगंध आती है, मन जैसे कि एक बहुत ही सुंदर बगीचा बन जाता है। तो परमात्मा कहते हैं डिटेल में सर्विसेबल आत्माओं के मस्तक पर विजय का तिलक लगा हुआ है, जो सर्विस करती है और उनको अशांत देख करके उन्हें मन करता है कि उनको शांति प्रदान करें, वैसी आत्माएँ। सर्विसेबल आत्माओं के मस्तक पर विजय का तिलक लगा हुआ है ही, विजय का तिलक यहाँ, मतलब कि मैं आत्मा हूँ और मैं परमात्मा की याद में बैठी हूँ। तो अगर मैं सोल कॉन्शियस हूँ तो आत्मा अभिमानी हूँ तो विजय का तिलक लगा हुआ है हुआ है ही। लेकिन जिस स्थान की सर्विस करनी है उस स्थान पर पहले से ही सर्च लाइट की रोशनी डालनी चाहिए। मतलब वहाँ पर आप प्रकाश डालो, वहाँ पर आप शांति की वाइब्रेशंस भेजो। आप जिस घर में रह रहे हो वहाँ पर भी आप परमात्मा से जुड़ करके आप शांति की वाइब्रेशंस अपने परिवार को, अपने संबंधियों को, आजू बाजू सबको आप दे सकते हैं। लेकिन उसके लिए राजयोग MEDITATION सीखना बहुत ज़रूरी है ब्रह्मा कुमारी में आकर के, और उसके लिए ज्ञान लेना ज़रूरी है। याद की सर्च लाइट से ऐसा वायुमंडल बन जाएगा जो अनेक आत्माएँ सहज समीप आ जाएँगी। आराम से ढूंढते ढूंढते पूछते पूछते आ जाएँगी, कहाँ पर ये कौन सी जगह है जहाँ पर MEDITATION सिखाते हैं, इतनी शांति है वहाँ पर, वहाँ के लोग भी कितने शांत हैं, है ना। तो ये सब कुछ तभी हो पाएगा जब हम MEDITATION में होंगे, परमात्मा से जुड़े हुए होंगे, योग में होंगे। फिर कम समय में सफलता हजार गुणा होगी, ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है। इसके लिए दृढ़ संकल्प करो कि हम विजय रतन हैं। अगर आप प्योर थॉट करें कि मैं विजय रतन आत्मा हूँ, विजय किसमें? सेवा में, सर्व आत्माओं को शांति प्रदान करने की विजय मेरे में है। मैं परमात्मा के साथ मिलकर के इस विश्व में शांति फैलाने के इस कार्य में, महान विशाल कार्य में मैं लगी पड़ी हूँ और उसमें मेरी विजय हुई ही पड़ी है। ये दृढ़ संकल्प करें तो हर कर्म में विजय समाई हुई है। परमात्मा कहते हैं दृढ़ता तभी आती है जब आपको कुछ रिटर्न में नहीं चाहिए होता है। तो जब आप देवता बन जाते हैं देने वाले और ना कि लेवता की लेने वाले कि मैं ये सेवा करूं तो कुछ मिले, तो उसमें पवित्रता है। तो परमात्मा कहते हैं ऐसी सेवा में पवित्रता है, ऐसी सेवा में सफलता है। तो आज इस वरदान को आप अपने जीवन में भी कैसे अपनाएं, सीखें और आकर के ब्रह्मा कुमारी इसमें और गहराई से समझें इसको। इसके साथ ओम शांति।